हम लोग श्रीमद् भगवद गीता के छह छठे अध्याय के 20 से लेकर 23 श्लोक तक चर्चा कर रहे हैं और आज इसका दूसरा दिन है। लिंक आप जानते हैं कि जिस समाधि योग को प्राप्त करने की योग्यता और कैसे करना है वह भगवान ने बताया था। उसके स्वरूप का लक्षण कि समाधि की आकृति प्रकृति यानी स्वरूप लक्षण क्या होते हैं और उस समाधि में व्यक्ति को क्या फल मिलता है, यह समझाने के लिए ये 20, 21, 22 और 23 चार श्लोक बोल रहे हैं। यहाँ पे दिख पा रहा है? ओके, मेरे पीछे बोलिएगा। यत्रो परमते चित्तं निरुद्धं योग सेवया यत्र चैवात्मनात्मानं पश्यन् आत्मनि तुष्यति।
यत्रो परमते चित्तं निरुद्धं योगसेवया यत्र चैवात्मनात्मानं पश्यन्नात्मनि तुष्यति।
सुखमात्यन्तिकं यत्तद् बुद्धिग्राह्यम् अतीन्द्रियं वेत्ति यत्र न चैवायं स्थितश्चलति तत्त्वतः।
सुखम् आत्यन्तिकं यत्तद् बुद्धिग्राह्यमतीन्द्रियं वेत्ति यत्र न चैवायं स्थितश्चलति तत्त्वतः।
सुखम आत्यन्तिकं यत्तद् बुद्धिग्राह्यम् अतीन्द्रियं वेत्ति यत्र न चैवायं स्थितश्चलति तत्त्वतः।
सुखम् आत्यन्तिकं यत्तद् बुद्धिग्राह्यमतीन्द्रियं वेत्ति यत्र न चैवायं स्थितश्चलति तत्त्वतः।
यं लब्ध्वा चापरं लाभं मन्यते नाधिकं ततः यस्मिन् स्थितो न दुःखेन गुरुणापि विचाल्यते।
यत्रो परमते चित्तं निरुद्धं योगसेव
आ, आ, आपने कुछ और बोल दिया। यम लब्ध्वा चापरम बोलना। हाँ अगला।
यं लब्ध्वा चापरं लाभं मन्यते नाधिकं ततः यस्मिन् स्थितो न दुःखेन गुरुणापि विचाल्यते।
तम विद्या दुख संयोग वियोगम योग संगितम।
तं विद्याद्यु तं विद्या दुःखसंयोग वियोगं योगसंज्ञितम्।
इस श्लोक को हम लोग कई बार इसकी संस्कृत समझेंगे ताकि मन में एकदम छप जाए। यत्र यानी कि जिस समाधि की अवस्था में उपरमते चित्तम, चित्त उपरमत हो जाता, उपरत हो जाता है बाह्य विषयों से। क्यों? निरुद्धम योग सेवया, योग के सेवन अर्थात योग के अभ्यास से वह भौतिक वृत्ति से बिल्कुल विरत हो गया, वह अब भोग की तरफ जाता ही नहीं है। यत्र उस समाधि की स्थिति में च एवं, और उस समाधि की स्थिति में निश्चित ही आत्मना, आत्मना मतलब शुद्ध मन के द्वारा, आत्मानम स्वयं आत्मा को पश्यन देखता है और आत्मनि तुष्टि और आत्मा के आनंद में ही तुष्ट रहता है। तो यह सब उसके स्वरूप का वर्णन हुआ। क्या फल मिलता है? सुखम आत्यंतिकम यत्तद, उसको एक शाश्वत सुख मिलता है। कैसा सुख होता है? दिव्य होता है। क्यों? बुद्धि ग्राह्यम अतीन्द्रियम, वह इंद्रियातीत बुद्धि के द्वारा ग्राह्य होता है। वेति यत्र न चैवायम, उसका वेति, उस सुख का अनुभव करके अयम यह योगी निश्चित ही स्थितः चलति तत्वतः, अपने तत्व में ऐसे अनुभव में स्थित होकर के, आत्मा के अनुभव में स्थित होकर के, तत्वतः तत्वतः मतलब वास्तविकता से, अपनी सत्यता से, अपने स्वरूप से, आत्मानुभव के रूप से, आत्मानुभव के साक्षात्कार से न चलती, वह वह चलायमान नहीं होता है, वह डोलता नहीं, वहाँ से डिगता नहीं है। यम लब्ध्वा चापरम लाभम मन्यते नाधिकम तथा, ऐसा क्यों होता है? कहता है कि इस सुख को प्राप्त करके, यम लब्ध्वा स्थिति को प्राप्त करके, सुख की समाधि के कारण सुख की स्थिति को प्राप्त करके अपरम लाभम, इससे कोई और अच्छा अलग लाभ है, मन्यते ना अधिकम तथा, इससे और अधिक कोई अच्छा लाभ है ऐसा वो नहीं मानता है। यस्मिन स्वतः न दुखेना, और ऐसी समाधि की स्थिति में स्थित होने के कारण दुखेना गुरुणापि, गुरु यानी कि बड़े बड़े बहुत बड़े दुख के कारण भी वह ना विचार लेते, वह इस समाधि की स्थिति से विचलित नहीं होता है। तम विद्या, तुम उस ऐसी समाधि की स्थिति को जानो जिसमें दुख संयोग वियोग, दुख के संयोग का वियोग होता है, अर्थात दुख का संयोग पूरी तरह से समाप्त रहता है, दुख का संस्पर्श भी प्राप्त नहीं होता, उसको योग की संज्ञा कही जाती है, उसको ही समाधि योग कहा जाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं। श्रीधर स्वामी की टीका कहाँ गया? श्रीधरी, यम संन्यासमिति प्राहुर योगम तम विद्धि पांडव इत्यादि श्लोकों में तो कर्मयोग ही योग शब्द से कहा गया है, किंतु नाति अश्नतस्तु योगोस्ति इत्यादि श्लोकों में समाधि योग को योग शब्द से कहा गया है। ऐसी दशा में वहां मुख्य योग कौन सा है? इस श्लोक में जिस समाधि योग का वर्णन कर रहे हैं वो वह यम संन्यासमिति प्राहुर योगम तम विद्धि पांडव श्लोकों में जो योग शब्द है उसको इंगित नहीं कर रहा है। वहां पे जो श्लोक बोला गया था इसमें यम संन्यासमिति प्राहुर योगम तम विद्धि पांडव, जिसको संन्यास कहा जाता है उसको ही तुम योग जानो, वहां पे योग निष्काम कर्म योग कहा जा रहा है। और वह इसलिए बोल रहे थे क्योंकि उसके द्वारा व्यक्ति अपने चित्त की शुद्धि करता है। लेकिन यहाँ जो बोला गया था श्लोक में कि नात्य अश्नतस्तु योगोस्ति, जो व्यक्ति बहुत अधिक खाता है वह योग अभ्यास नहीं करता, तो वहां पे योग कौन सा है? अष्टांग योग का अभ्यास करना। और अष्टांग योग का पर्यवसान, कल्मिनेशन होता है समाधि योग में, जिसका वर्णन यह श्लोक कर रहा है। तो यहाँ पे जो कह रहे हैं कि योग संगीतम, उसको योग कहा जाता है, तो कौन सा योग? समाधि योग, जो अष्टांग योग की पराकाष्ठा है। वहां पे निष्काम कर्मयोग को नहीं बोल रहे, ठीक है, यहाँ पे सॉरी, यह जानने की इच्छा हो अगर किसी, तो कहते हैं यह जानने की इच्छा होने पर यत्र इत्यादि साढ़े तीन श्लोक द्वारा समाधि को ही स्वरूपतः और फलतः लक्षित कराते हुए वही मुख्य योग है ऐसा कहते हैं। योग संगीतम, उसी को योग कहते हैं। अपने श्लोक में सुना था ना, आखिरी लाइन थी, तो कह रहे हैं उसी को समाधि योग कहते हैं। कैसे कहते हैं? उसके स्वरूप और उसके फल का लक्षण कर बताते हुए।
जिस अवस्था विशेष में योगाभ्यास से योग सेवया उससे निरुद्ध हुआ चित्त उपरत हो जाता है, उपरमते उपरत हो जाता है मतलब भौतिक भोगों में नहीं जाता है। यह योग का स्वरूप लक्षण कहा गया है। स्वरूप क्या, समाधि योग का क्या आकृति और प्रकृति है कि भाई अब चित्त भोग में जाता ही नहीं है। इसी प्रकार योग योग चित्त वृत्ति निरोध, यह श्री पतंजलि का सूत्र है। श्री पतंजलि ने बोला है कि योग का मतलब है चित्त वृत्ति का निरोध। चित्त वृत्ति, चित्त का भाव जो भोग में जा रहा है उसका निरोध हो जाना ही योग कहा जाता है। यही बात यहाँ भगवान बोल रहे हैं। इष्ट प्राप्ति रूप फल की दृष्टि से उसी को लक्ष्य कराते हैं। इष्ट मतलब जो आपके लिए इच्छित हो, जिसको आप प्राप्त करना चाहते हैं, तो वह जो फल इस योग के द्वारा प्राप्त होता है उस दृष्टि से भी इस योग को लक्षित कराते हैं। क्या वो फल है? जिस अवस्था विशेष में, समाधि की अवस्था में आत्मा से यानी शुद्ध मन से आत्मा को ही देखता है, ये फल है। देह आदि को नहीं, और देह आदि को देखते हुए आत्मा में ही संतुष्ट रहता है, विषयों में नहीं। पश पश्यन आत्मना, क्या श्लोक है? नहीं नहीं, आत्मना आत्मानं पश्यन आत्मनि तुष्टति। आत्मना तृतीय विभक्ति में आत्मा के द्वारा आत्मा को देखते हुए आत्मा में ही संतुष्ट रहता है, इसकी व्याख्या कर रहे हैं। अब बड़ा अच्छी बात है, शुद्ध मन के द्वारा, ठीक है, अभी एकदम समझ में आ जाएगा इसका मतलब क्या है। शुद्ध मन के द्वारा आत्मा को ही देखता है, देह को नहीं देखता। तो ये क्या समझे? इस समय हमारा मन अशुद्ध है, यस, क्या प्रमाण है? वेरी गुड, क्योंकि हम देह को ही देखते हैं, आत्मा को देखते ही नहीं। ये अभी कर रहे हैं कि नहीं? मन अशुद्ध है तो यद्यपि हम आत्मा हैं, और बड़ी छोटा सा भी बात हम सोचेंगे तो हम समझ जाएंगे कि हम तो चैतन्य प्राणी हैं, मैं तो चेतन, चेतना से युक्त व्यक्ति हूं, ये देह तो चेतना से युक्त नहीं है। क्या ये देखने का सामर्थ्य हमारा हो रहा है कि हमारा शरीर, अगर अपने हाथ को आप देखेंगे तो विचार करेंगे तो देखेंगे नहीं, हाथ में चेतना नहीं है, मेरी चेतना इस हाथ में प्रवाहित हो रही है, इसलिए हाथ कुछ अनुभव कर रहा है। लेकिन सामान्यतः तो ऐसी हमारी दृष्टि होती नहीं है, हम तो केवल देह को ही देखते हैं। तो जैसे हम जो हैं उसको हम देख ही नहीं रहे और जो नहीं है केवल उसी को देख रहे हैं, अर्थात देह को देख रहे हैं। तो इसका कारण क्या है? अशुद्ध मन, बाह्य भोगों में जाने वाला मन। उसी प्रकार विपरीत में समझे, जब मन शुद्ध हो जाएगा तो व्यक्ति देह को देखेगा ही नहीं, वह केवल आत्मा को ही देखेगा। अर्थात देह से प्राप्त होने वाले भोगों के प्रति कोई अवेयरनेस, कोई चेतना नहीं रहेगी।
बात तो यह है कि आत्मा के लिए देह को देखना और भोगों को प्राप्त करना यह कार्य असंभव है। इस असंभव कार्य को अविद्या संभव कर देती है अंतः मिथ्या अहंकार के कारण। आप आगे आगे बढ़ सकते हैं। मिथ्या अहंकार के कारण, मिथ्या अहंकार के कारण ही व्यक्ति मान रहा है कि मैं देह हूं और देह को जो भोग मिल रहे हैं वह मुझसे, उससे मैं सुखी हो रहा हूं। हम ये सब सोच रहे हैं, हमको सुख मिल नहीं रहा है। मैं कई बार उदाहरण दिया, स्वप्न में कभी हम प्यास का अनुभव कर रहे होते हैं तो प्यास का अनुभव करते हैं लेकिन और पानी पीते भी हैं सपने में, लेकिन प्यास बुझती नहीं है। ये कभी कभी आप देखिए बहुत पानी पी के सो जाए और वॉशरूम आता है <laughs> और बाथरूम लग रही होती है सपने में, लेकिन वो रिलीफ तो नहीं हो सकता सपने में। ये तो <laughs> लोगों को अनुभव हुआ होगा, सपने में जो भी भोग मिल रहे हैं वो तो जागृत जीवन के भोग से बिल्कुल दृष्टि से देखें तो बिल्कुल मिथ्या है कि नहीं, वैसे ही जागृत जीवन के भी भोग मिथ्या है। और यही मैं बहुत अच्छी बात आपको बताना चाहता हूँ, जैसे जैसे हम लोग जप करते हैं ना, शुरुआत में तो ये बात समझ में नहीं आती, जैसे जैसे जप करते जाते हैं हमारा मन शुद्ध होने लगता है और हमको ये सच्चाई दिखने लगती है कि हम भोग कर रहे हैं लेकिन हम सुखी नहीं हो रहे। Any kind of sense gratification, भाई पहले लोग खूब सोने के लिए सोचते, संडे को तो सोते नहीं थे, बताइए। शायद अब कभी प्लान भी नहीं आता होगा कि संडे आ गए और हम सोएंगे। संडे कब आ जाता है ये भी मालूम नहीं चलता। मुझे तो मालूम चलता है राजेश प्रभु आते थे क्लास में, आज संडे है, शनिवार है, ठीक। क्या आप लोग ऐसा नहीं दिख रहे हैं, अपने अनुभव कर रहे हैं? परसेप्शन है ना कि अधिक सो के मैं सुखी नहीं होता, सुबह उठ जाते हैं तो सुखी होता है। मेरी बात आपको क्या भी कैच कर गए सब लोग बात? बड़ी सूक्ष्म बात है कि परसेप्शन चेंज हो रहा है आपका, क्योंकि हरि नाम जप कर रहे हैं, मन पवित्र हो रहा है, तो अब मन भाई पूर्व के संस्कार वश अगर भक्त भोग में पड़ भी जाता है, उसको यह जरूर दिखने लगता है कि इसे मैं सुखी नहीं हो रहा। मुझे तो ये एकदम दिख रहा है कि पैसे से लोग सुखी नहीं हो रहे और दुखी होते चले जा रहे हैं। भाई एक, एक आवश्यकता तो है ही पैसा शरीर चलाने के लिए, ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा इकट्ठा करने के चक्कर में लोग दुखी बहुत हो रहे हैं। मान लीजिए दो करोड़ रुपए नहीं है तो उसको मैनेज करने की टेंशन भी तो नहीं है, ये नहीं सोचता व्यक्ति। तो मैं खाली बोल रहा हूं इस बात से कि मन जितना पवित्र होगा उतना ही हमारा परसेप्शन चेंज हो जाएगा, उतना ही शुद्ध परसेप्शन देखने, देखने की अवेयरनेस कि मैं कौन हूं। तो शुद्ध मन के द्वारा ही व्यक्ति अपनी आत्मा को देखता है। बहुत अच्छा है हमारे लिए। क्यों? चेतो दर्पण मार्जनम, चित्त को पवित्र करना। या अष्टांग योग कर रहे हैं, नाक दबा करके, हवा जो भी करके, लेकिन हमारे लिए बहुत सिंपल है। Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इसको बोलना है, इसको सुनना है, इसको बोलना है, इसको सुनना। हम भूल जाते हैं कि ये क्यों करना है, क्योंकि इसके द्वारा सबसे अधिक चित्त शुद्ध होता है।
Is it okay? और जैसे जैसे चित्त शुद्ध होता चला जाएगा क्या होगा? प-, आत्मना आत्मानं पश्यन आत्मनि तुष्यति। व्यक्ति शुद्ध मन के द्वारा स्वयं को देख पाएगा, भगवान को भी देख पाएगा। उसका चित्त कैसा होगा? लौ के समान। यथा दीपो निवातस्थो नेंगते सुपमा स्मृतः योगिनः यत चित्तस्य, योगिनः यत चित्तस्य, आह, बोल रहा हूं, यानी और जिसका चित्त भगवान के योग के अभ्यास से संयमित हो गया है, उसका चित्त दीप के समान प-, प्रकाशित हो जाता है, स्थिर हो जाता है और प्रकाशित हो जाता है। योगिनः यत चित्तस्य, श्लोक भूल गया अभी तो, कुछ दिन पहले बोला पढ़ा था, जो भी है। तो बात ये थी कि उसका चित्त प्रकाशित हो जाता है लौ के समान और चित्त भगवान में स्थिर हो जाता है। तो ये बात समझने का प्रयास कीजिए, चित्त जितना पवित्र होगा उतना भगवान में फिक्स होगा और उतना ही प्रकाशमान होगा और उतना ही वह आत्मा का दर्शन करने में समर्थ हो जाएगा। ये समझ में आ गया। और चित्त अगर पवित्र नहीं है तो वह बस देह को ही देखेगा। एक उदाहरण और दिया जाता है कि जैसे मानो कोई व्यक्ति शराबी है तो उसको अपनी ही सुध बुध नहीं रहती, वो कहीं नाली में पड़ा हुआ है, भूखा प्यासा है, यहाँ तक कि कपड़ा शरीर पे है या नहीं यह भी सुध बुध नहीं रहती, तो अपने ही देह के प्रति उसकी विस्मृति हो गई कि नहीं, ये देखा जाता है। तो उसी प्रकार से जो भगवान के प्रेमी होते हैं वो जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते हैं उनकी केवल उनका चित्त भगवान में ही लगा रहता है, उनको यह भी याद नहीं रहता कि देह है कि नहीं। देह स्मृति नहीं जार, संसार बंधन कहाँ तार। और विपरीत में देखिए तो जगत में जब लोगों को देखेंगे तो उनकी देह की ही स्मृति रहती है, मैं देह, मैं देह हूँ, देह को चलाने के लिए करना है, करना है, इत्यादि इत्यादि। भक्त लोग भी देह को चलाते हैं, लेकिन देह को किस लिए चलाते हैं? ताकि भजन चले, भजन बंद हो जाए इसलिए देह को नहीं चलाते। ठीक है, तो कह रहे हैं कि, अ, आ, देह आदि को, देह तो आत्मा को ही देखता है, देह आदि को नहीं, और देह आदि को देखते हुए आत्मा ही संतुष्ट रहता है। देखिए दो बातें बोल गए, कह रहे हैं कि एक तो कि आत्मा को ही देखता है, देह आदि को नहीं, यानी, और दूसरा कह रहे हैं देह आदि को देखते हुए आत्मा में ही संतुष्ट रहता है। तो फिर अभी, अभी तो बोल रहे थे कि देह को नहीं देखता है, फिर बोल रहे हैं देह को देखता है। बड़ा सुंदर बात है ना, देह आदि को नहीं मतलब आत्मा को ही देखता है, आत्मा से अपने आनंद को अनुभव करता है। और देह को भी देखे अगर तो दोनों यह भाव नहीं आता कि मैं इस देह से भोगूंगा, इस देह से मुझे कुछ सुख मिलेगा। देह से सुख मिल ही नहीं सकता, ये तो हम अपने गलत परसेप्शन के अनुसार सोच रहे हैं। देह में, देह में सुखमय पदार्थ कौन सा है? एक भी नहीं है। और हम जब तो, तो आप फिर आप पर हमें देख क्या क्यों देखता क्यों है, देह में इतने आसक्त क्यों है? क्योंकि गलत परसेप्शन है, गलत चेतना है, इस कारण से देह को, देह सुखमय लगता है, जबकि देह दुखमय है। कुछ समझ रहे हैं ना बात?
तो देहादि को देखते हुए आत्मा में ही संतुष्ट रहता है। वह देह के वास्तविक स्वरूप को देख रहा है। देह सुखमय नहीं है, देह दुखमय है, उससे मुझे दुख ही प्राप्त होगा। तो वहाँ वह सुख की अपेक्षा पूरी तरह छोड़ दिया। Is detach from the body. आप कहेंगे इसका क्या क्या मतलब है, देखिए समझने का प्रयास कीजिए। नारियल समझते हैं, नारियल एक कच्चा नारियल पक्का, एक, एक सूखा नारियल। तो सूखा नारियल में जो खोल होता है वह नारियल के अंदर ही होता है, लेकिन उससे बिल्कुल अलग हो जाता है। और जो कच्चा नारियल है वह चिपका रहता है। तो अभी हम लोग कच्चे नारियल हैं और भजन करते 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 वही कच्चा नारियल परिपक्व पक्के नारियल के रूप में हो जाता है। जब वो खोल में तो है लेकिन खोल से पृथक है। ऐसा कैसे हो सकता है? दधीची ऋषि, दधीची ऋषि को जब उनसे, उनसे भजन कर रहे थे भगवान विष्णु का, और जब उनसे उन, उनका शरीर माना गया तो सहर्ष उन्होंने दे दिया। जैसे मैं कहूँ कि कहे कि ये kartal दे देंगे प्रभु जी, हमें थोड़ा सेवा है भगवान की, अच्छा ले जाओ। क्या ऐसा हम अपनी देह के लिए भी कर सकते हैं? नहीं, हाँ, नहीं, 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 नहीं। शरीर की वैल्यू kartal से भी कम है। गलत तो नहीं कह रहे हैं, मरने के बाद शरीर को फूंक देते हैं, kartal तो चलती ही रहती। ऑब्वियसली शरीर को नष्ट नहीं करना होता है, लेकिन बात तो है ना। kartal साढ़े तीन सौ रुपये की आती है, मरने के बाद हमारा देह कितने रुपए का है? कुछ भी नहीं, फूक देते हैं, पचास पैसे का भी नहीं होता। लेकिन ऐसे देह में हम आत्मबुद्धि किए रहते हैं। अज्ञान बड़ा गंभीर है, लेकिन उस ऐसे दिखा रहा है कि इस व्यक्ति का ज्ञान पूरी तरह से नष्ट हो गया है। ठीक है, उसे योग नाम से कहा हुआ जानना चाहिए। यहाँ यत्र इत्यादि पद संबंधी यत शब्दों को यहाँ से चौथे और प्रारंभ से तेईसवें श्लोक में आए हुए तम योग संगीतम विद्यात इस वाक्य के साथ अनुभव अन्वय है। थोड़ा समझिए इसका मतलब क्या है। यत्र यत्र यत यत्र यम यस्मिन, छह शब्द आए यहाँ पे। तो यहाँ जो भी उस स्थिति में, उस स्थिति में, उस स्थिति में जो बात कर रहे हैं तो उसका संबंध तम, जिस स्थिति में ऐसा होता है, जिस स्थिति में व्यक्ति, समझने का प्रयास कीजिए, जिस स्थिति में चित्त निरुद्ध हो जाता है, जिस स्थिति में व्यक्ति शुद्ध मन से आत्मा को देखता है, जिस स्थिति में व्यक्ति आत्यंतिक सुख को प्राप्त करता है, जिस स्थिति को प्राप्त करके वह तत्व से नहीं हटता है, जिस स्थिति को प्राप्त करके वो और श्रेष्ठ लाभ नहीं प्राप्त मानता है, जिस स्थिति में व्यवस्थित होकर के महान दुख से भी विचलित नहीं होता, तम उसको तुम योग जानो। इस तरह से अन्वय होगा, इस तरह से लिंक। हम्म, क्योंकि अगर यम यम करते रहे तो कहें वो कौन जिसको आप अपना पिता मानते हैं, जिसको, जिसका ये घर है, जिसका ये बंगला है, जिसकी ये पत्नी, अरे किसकी?
तो तम उनको ये जानो, ये ऐसे ऐसे बोलेंगे ना, नहीं तो यम यम करते रहेंगे तो समझ कि भाई किसकी बात कर रहे हैं। तो उसका लिंक जो है, उसका जो लिंक कह लीजिए या जिसको इंगित कर रहा है वो शब्द तम से आ रहा है। तम विद्यात योग संग, उसको तुम योग जानो, उसको योग जानो अर्थात समाधि की, योग की परिपक्व अवस्था समाधि जानो। ठीक है, हाँ, ठीक है, सीधी समझ में आ गई होगी। नहीं अभी तो पूरी नहीं हुई ना, हाँ आ गए। ये बीसवें श्लोक की टीका थी। अब आगे देखते हैं। आत्मा में ही संतोष हो, इसमें क्या हेतु है, क्यों वो आत्मा में संतुष्ट है, यह बताते हैं। जिस अवस्था विशेष में अर्थात समाधि योग की अवस्था में योगी जो कुछ भी में योगी जो कुछ भी निरतिशय आत्यंतिक यानी नित्य सुख का अनुभव करता है, यदि कहो कि मतलब समझ में आया कि बात, आत्मा में क्यों संतुष्ट रहता है, क्योंकि उस अवस्था में वह आत्यंतिक सुखम अनुभव करता है। सुखम आत्यंतिकम यत्तद, उस अवस्था में नित्य सुख का अनुभव करता है। अब आप समझने का प्रयास कीजिए, आत्यंतिक अर्थ लिया गया नित्य, जहां सुख नित्य मिल रहा है उस क्रिया से, उस स्थान से आप उपरत हो सकते हो। जैसे देखिए हम लोग भोजन बनाते हैं तो बड़े उत्साह से भोजन बनाते हैं कि हाँ भोजन में सुख मिलेगा, तो भोजन में नित्य सुख मिलता है। जिस भोजन को मान लीजिए खिचड़ी ले रहे हैं आप, बड़े उत्साह से खिचड़ी अपने पेट में डालते हैं, बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन आप देख रहे हैं जैसे जैसे खाते जाते हैं सुख कम होता जाता है, और जब पेट भर जाता है तो कहेंगे अरे मारोगे क्या। तो क्या खाने का सुख नित्य है? और उसी प्रकार से अगर बीमार हो जाए तो हर आदमी का आके, आदमी के आके क्या बोलता है आपको, टेक रेस्ट। और वह सुन सुन करके व्यक्ति परेशान होता है, चिढ़ जाता है, अरे कितना रेस्ट करें। जैसे आदमी सोचता ना कि खूब सोने को मिले, संडे होगा अच्छा लगे, कब तक सोगे, चौबीस घंटे सोगे। वही मैथुन और वही भय पे लगा दीजिए। तो इन क्रियाओं में पहली बात तो छलावा सुख है और दूसरा है कि नित्य सुख नहीं, आद्यंतवंत कौन्तेय नतेषु रमयते बुधा। क्योंकि नित्य सुख नहीं है, पहली बात तो सुख ही नहीं है, लेकिन अगर जो मान रहे सुख है, चलावा सुख जो भी कुछ, वह भी तो आदि और अंतवान है। तो यानी कि ऐसा सुख, इंद्रिय जनित सुख व्यक्ति को असंतुष्ट कर देगा। भोग भोग रहा है इतने में फिर खत्म, फिर भोग भोग रहा है फिर खत्म। एक तो एक तो वह क्षणिक है और दूसरा वह निकृष्ट है। ये कुछ क्लियर समझ में आ रहा है, बहुत बहुत सूक्ष्म बात है कि नित्य सुख ही व्यक्ति को संतुष्ट करेगा, क्योंकि वह सुख नित्य वर्धमान होगा, वर्धमान मतलब बढ़ता जाएगा। तो अब उसको अपने सुख का अलग स्रोत ढूंढने की जरूरत नहीं है, वह संतुष्ट हो गया।
क्या आप समझ पा रहे हैं कि वह संतुष्ट क्यों हो गया? आत्मनि एवं तुष्टति क्यों हो रहा है? क्योंकि आत्मा से उसको नित्य सुख प्राप्त हो रहा है, शाश्वत बढ़ने वाला सुख प्राप्त हो रहा है, तो अब उसको सुख की खोज के लिए कहीं और बाहर जाने की जरूरत नहीं है। अरे सिंपल सा बात तो समझिए, आपको Hare Krishna में ऐसा अनुभव हो जाए कि सोलह क्यों, सोलह हजार क्यों नहीं, तो आप सुख ढूंढने कहीं और जाएंगे कि चलें थोड़ा सो लें। क्यों हरिदास ठाकुर जी चौबीस घंटा नाम करते थे, सुख मिल रहा है? क्यों रूप गोस्वामी जी और अन्य गोस्वामी गण केवल डेढ़ घंटा ही सोते थे पूरे चौबीस घंटे में? वो कभी कभी वो अभी भूल जाते थे, मतलब सोने के लिए याद आया, अच्छा कब से नहीं सोए, this amazing नहीं? हम्म। ये बात थोड़ा समझ लेना होगा। जब हृदय में प्रेम होता है, या ऐसे कह लीजिए जब प्रेम नहीं होता है तो सुख नहीं मिलता है, जैसे साग में नमक ना हो। लेकिन जब भगवान में प्रेम होता है तो भक्ति की कोई भी क्रिया भक्त को अनंत सुख देने वाली होती है, आत्यंतिक सुख देने वाली होती है। तो अब बताइए भक्ति छोड़ेगा? इसीलिए जब हम लोग अनर्थ निवृत्ति के स्टेज में होते हैं, क्योंकि ऐसा सुख नहीं मिल रहा है जिसका वर्णन अभी है, तो कभी-कभी साधक भोग में पड़ जाता है, उसको उससे परेशान नहीं होना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि भोग में पड़ जाना चाहिए, लेकिन उन भोगों को हे मान के भोगे। अरे ये कहाँ फंस गया मैं, कहाँ टाइम बर्बाद किया है, फालतू है। और भक्ति करता रहे, उसका हृदय शुद्ध होता जाएगा, हृदय शुद्ध शुद्ध होता जाएगा। और ये जो भोग की प्रवृत्ति है वह आ क्यों रही है, समझ में आ रहा है? क्योंकि अभी भक्ति का सुख वैसा अनुभव नहीं हुआ है जिसका वर्णन हुआ है। तो सुख तो जीवात्मा को चाहिए, तो कहीं ना कहीं वह सुख ढूंढने का वापस प्रवृत्ति अभी है, बनी है, अभी है कि वह भौतिक आकाश में, भौतिक आकाश या भौतिक जोन, भौतिक स्फीयर में वह भोग भोगेगा। लेकिन क्योंकि उसका हृदय शुद्ध भी हुआ है, उसे भक्ति का कुछ सुख मिला भी है, तो तुलना करेगा तो देखा ये तो समय की बर्बादी हुई। इसीलिए भक्तों, चाहे कितने भी भोग में व्यक्ति पड़ जाए साधना करते हुए, वह उसे साधना कभी नहीं त्यागनी चाहिए। क्योंकि जितनी बार Hare Krishna मंत्र कर रहे हैं, हम पवित्र होते चले जा रहे हैं, तो वो जो नीचे गिरने की टेंडेंसी है वह कम होती जा रही है। शायद भक्तों को ये बात मेरी समझ में आ जाए, कभी भर्त्सना नहीं करेंगे, ठीक है। जैसे आप गाड़ी चलाते हैं, कभी कहीं लड़ गई तो क्या गाड़ी चलाना ही बंद कर देते हैं? अरे भैया हमसे तो गाड़ी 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 लड़ गई। गाड़ी चलाते हुए लड़ने की बात छोड़ी, मेरा स्कूटर तो हम पार्किंग से बाहर निकाल लेते, फंस गया था किसी स्कूटर में। अरे अब तो हमसे बड़ा अपराध हो गया, आहा, ओहो, अब तो हम स्कूटर चलाने के योग्य ही नहीं। ऐसा होता है क्या? ये कभी मान लीजिए स्लिप कर गए तो बस बस अब तो हम चलने के ही योग्य नहीं, ऐसा कोई नहीं सोचता, is it not?
भर्त्सना करने के बजाय उतने समय में Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, भगवान का नाम उच्चारण करे, कथा में आए, आगे बढ़े। ठीक है। यदि कहो कि उस समय विषयों और इंद्रियों के संबंध का अभाव होने से सुख कैसे हो सकता है, तो उसके उत्तर में कहते हैं वह सुख अतीन्द्रिय अर्थात विषयों और इंद्रियों के संबंध से अतीत है, परे है, केवल आत्माकार हुई बुद्धि के द्वारा ही ग्रहण करने योग्य है। इसी कारण उसमें थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक, स्थित प्रज्ञता होनी चाहिए, स्थित प्रज्ञ, इसी प्रकार नहीं सॉरी, उसी प्रकार उसमें स्थित हुआ होना चाहिए, इसी प्रकार उसमें स्थित हुआ योगी तत्व से यानी आत्मस्वरूप से विचलित नहीं होता। अब इसका मतलब क्या है, देखिए आत्माकार बात क्या है। देखिए इस समय हमारा चित्त है विषयाकार, विषयों को, भोग के विषयों को, भौतिक विषयों को तुरंत पकड़ लेता है, चाहे शब्द हो, रूप हो, रस हो, गंध हो और स्पर्श हो। ठीक, इस जगत में कोई आपको गाली दे दे बस, ओहो पूरा दिन सोचते रहेंगे, पूरा दिन मनन चलेगा कि उसने ऐसा क्यों बोल दिया, मैं तो गधा हूं नहीं, जब तुम गधे हो नहीं तो फिर क्यों स्वीकार कर रहे हो कि गधे हो। मान लो कि गधे, भाई आप भारत के प्राइम मिनिस्टर हैं, तुम भारत के प्राइम मिनिस्टर हो, मान लो कैसे बोल दे तो क्या आप कुछ मानेंगे? क्यों नहीं मानेंगे? प्राइम मिनिस्टर है नहीं, और कहते, गधे कहीं के, मान लो कि बोल दे तो आदमी दुखी हो जाएगा, वो उसने हमें गधा क्यों कहा, क्या मैं गधा हूं? अरे तुम जान रहे हो कि तुम गधे नहीं हो। गधा तो गधा तो नहीं सोच सकता है कि वो गधा है, वो गधा अपने को गधा शब्द जानता ही नहीं है। तो गधा हम जान रहे हैं कि नहीं, चेक कर लीजिएगा हाथ पांव अपना शक्ल देख लीजिए, गधे तो नहीं है, और अगर हैं तो बुरा क्यों मान रहे हो? लेकिन इस प्रकार के विचार हम नहीं कर पाते हैं, उसको पकड़ लेते हैं। और देखिए कथा को पूछ लो भैया क्या ये वो उपरमति का क्या अर्थ है, क्या अर्थ है, कब सुना हमने? तो आप देख रहे हैं कि चित्त हमारा अभी भौतिक शब्द को तुरंत पकड़ लेगा, भौतिक रस को तुरंत पकड़ लेगा। ये उसकी विषयाकारता है। विषयों, विषयाकारता मतलब विषय के स्वरूप वाला, विषयों को पकड़ लेता है। लेकिन आप देख रहे हैं कि आत्मा को पकड़ पाना भी हमारे लिए संभव नहीं है। मैं आत्मा हूं ये तो सुनने के बाद भी समझ में नहीं आता, बोलने के बाद भी समझ में नहीं आता। अगर समझ में आएगा तो भोग में क्यों प्रवृत्त होगा? कितनी बार मैं सुना है केवल देह और आत्मा को रख, जोड़े रखने के लिए भोजन करना चाहिए। ऐसे ही भोजन कर रहे हैं हम लोग। वो तो अच्छा है कि भगवान का प्रसाद है तो कम से कम ओवर ईटिंग भी करते हैं तो कम से कम ओवर कृपा ही मिलती है। कोई यहाँ पे है जो कहे कि हम केवल आत्मा और देह को जोड़े रखने के लिए ही भोजन करते हैं?
मैं भी हाथ नहीं खड़ा कर रहा भाई, अच्छा लगता है प्रसादम तो दो चार चम्मच एक्स्ट्रा चले ही जाता। हमारा लाभ यह है कि हम लोग प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं तो घर पवित्र हो रहे हैं। तो अब बात यहाँ हो रही है कि आत्माकार बुद्धि अब विषयों को ग्रहण ही नहीं करती, वो भौतिक विषय सुनता ही नहीं, ना देखता है, उससे उसका उसमें कोई रस ही नहीं है। अच्छा, एक और बात रुचिकर है कि हमारी इंद्रियां विषयों को ग्रहण कर ही क्यों रहे हैं? क्योंकि उसके रस को ग्रहण कर रही हैं। कोई रूप देख रहे हैं तो हम उसको, हमको उसके, उसको अच्छा लग रहा है, उसके रस को ग्रहण कर रहे हैं, वो अद्भुत लग रहा है। लेकिन जब रस ही ग्रहण करना बंद कर दिया, उसमें टेस्ट ही आना बंद हो गया, तो व्यक्ति क्यों उसको ग्रहण करेगा? नहीं ग्रहण करेगा। आप, मैं तो यहाँ पे देख ही रहा हूँ, यहाँ पे बहुत लोगों को मैं देख रहा हूँ, तो जब मैं आपको देख रहा हूँ वरुण प्रभु, तो मैं बाकी लोग एलिमिनेट हो जाते हैं। मैं अब इधर देख रहा हूँ तो जिस पे, जिस पे मैं फोकस करता जा रहा हूँ, बाकी लोग, आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ, उस पर हम उसके रूप को देखते हैं, बाकी सबका रूप हट जाता है। या मैं इस लाइट को देख रहा हूँ तो मैं आप लोगों को नहीं देख रहा हूँ। आप ये देख पा रहे हैं कि मेरी आंख, हम सबकी आंख एक रूप को पकड़ रही है। मैं कहूँगा फ्रिज को देखो तो फ्रिज में आप देखेंगे, तो उस समय उस रूप के रस को हम अनुभव करते हैं, अच्छा है, फूल बना हुआ है, अच्छा अच्छा। लेकिन इस प्रकार से भगवान के रूप को अभी हम देखते हैं तो वह कंदर्प कोटि कमनीय रूप हमको नहीं दिख रहा है, इसलिए हम फिक्स नहीं कर पा रहे। आप मेरी बात समझ रहे हैं? भगवान का जो स्वरूप है वह तो आनंद की घनीभूत आनंद है, लेकिन वह आनंद अभी हम अनुभव नहीं कर पा रहे, इसलिए वो पकड़ में नहीं आता। लेकिन भगवान के ही रूप, रस, गंध आदि का सेवन करते करते जब इंद्रियां शुद्ध हो जाती तो उनको पकड़ने लगती। तो आप समझने का प्रयास कीजिए, ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। जो विषयाकार चित्त है वो आत्मा को नहीं पकड़ेगा, और जो आत्माकार बुद्धि है वह विषयों को नहीं पकड़ेगी। ईस्ट या वेस्ट, या तो ईस्ट जाओ या वेस्ट जाओ, इस तरह से हो जाता है। तो क्योंकि अब, अब दिक्कत क्या है, प्रश्न ये डाउट आया ही क्यों? क्योंकि इस जगत में हम सुख का अनुभव कैसे करते हैं? इंद्रियों का उनके विषयों से जब संपर्क होता बस वैसे ही सुख का अनुभव करते हैं। इसलिए ये प्रश्न बन रहा है कि भाई जब उसका चित्त पूरी तरह निरुद्ध हो गया, इसका मतलब इंद्रियों का विषय संपर्क हो ही नहीं रहा है, तो सुख मिलेगा कैसे? ना वो खा रहा है, ना कुछ देख रहा है, ना कुछ सुन रहा है, तो सुख मिलेगा कैसे? कठिनाई होगी ना ये बात सोचने में। तो कहते हैं हाँ, वह उसका सुख इंद्रिय जनित नहीं है, वह तो आत्मा से जो से उद्भूत, आत्मा से जो प्रकट सुख है उसी को अपनी शुद्ध बुद्धि के द्वारा देख रहा है। आत्माकार बुद्धि जो आत्मा का अनुभव करने में समर्थ हो गई है। क्या इन भाषा को आप समझ रहे हैं?
आप समझ नहीं सकते इस पर कितनी मेहनत हुई है, क्यों मेहनत हुई है। हम ब्रह्मा जी की प्रार्थना पढ़ा रहे थे, दशम स्कंद चौदहवां अध्याय, वहां पे ही बात आ गई थी आत्माकार ब्रह्माकार। वो तो समझ ही नहीं आया कि क्या ये बात कहाँ से आ गई। कभी कभी शब्द इतना कठिन होता है, समझ ही नहीं आया क्या। फिर फिर मैंने परम पूज्य भानु महाराज की अनुवाद देखा तो महाराज जी उस पर अनुवाद किए ही नहीं, समा उधर महाराज भूल गए उसको अनुवाद करना। फिर महाराज को मैं ईमेल लिखा, महाराज ये क्या है ये? फिर महाराज अलग से फिर मेरे को ईमेल लिखे, आज भी मेरे पास वो ईमेल है, उसमें महाराज अलग से कह रहे हाँ ऐसा छूट गया, जो भी रहा उनका कारण, उसको फिर महाराज लिख करके समझाए कि what is the meaning of this ब्रह्माकार आत्माकार का। मुझे आज भी याद है, कम से कम ये चार साल पाँच साल पहले की बात है, तब ब्रह्मा जी की स्तुति को भरतपुर में पढ़ा रहा था। ये आत्माकार का क्या होता है, कभी शब्द सुना नहीं, आत्माकार का मतलब क्या हुआ। अच्छा, एक और बात है कि जो आत्माकार चित्त है ये भगवत आकार नहीं है। आत्मा का अनुभव करने वाला व्यक्ति जरूरी नहीं को वह उस भगवान का अनुभव नहीं कर सकता, वो केवल आत्मा का ही अनुभव कर पा रहा है। जब उसे भगवान की भक्ति प्राप्त होगी तब वह भगवान का अनुभव करेगा, ठीक है। लेकिन इस प्रकार से स्थित हुआ योगी तत्व से, तत्वतः मतलब आत्मस्वरूप से, आत्मा के अवबोध से विचलित नहीं होता, उसका आत्मा का बोध कभी नष्ट नहीं होता। अगर आप लोग को याद हो तो पहले भी ये बात बोली गई थी, कार्यम न विद्यते क्या श्लोक था, यस्तु आत्मरतिरेव स्यात् आत्मतृप्तश्च मानवा आत्मन्येव च संतुष्टस् तस्य कार्यम न विद्यते। यस्य आत्म यस्तु आत्मरतिरेव स, जिसकी आत्मा ही में ही रति अर्थात प्रीति है, अर्थात देह में नहीं है, इंद्रियों में बिल्कुल नहीं है। यस्तु आत्मतिरेव आत्मरतिरेव स्यात् आत्मतृप्तश्च मानवा, इस कारण से वो आत्मा में तृप्त है। आत्मतृप्तश्च मानव आत्मन्य एव च संतुष्ट, और इस कारण से आत्मा में ही संतुष्ट है। यही गुण यहां बताया गया था, पश्यन आत्मनि तुष्ट तुष्यति तो तस्य कार्यम न विद्यते, उसके लिए कोई कार्य नहीं है। तो यानी कार्य या जो कर्तव्य है वो इसीलिए है कि व्यक्ति अपनी अविद्या को निवृत्त करे और आत्मा के सुख का अनुभव कर सके। ठीक, तो अब अगला श्लोक देखते हैं। अगला श्लोक मतलब हाँ, इसी की टीका का अगला श्लोक। वो कैसे निश्चल रहता है उसका प्रतिपादन करते हैं, उसका उसकी अचलता का ही प्रतिपादन करते हैं। जिस आत्म सुख रूप लाभ को पाकर दूसरे लाभ को उससे अधिक नहीं मानता, धन मिल जाए, स्त्री मिल जाए, यश मिल जाए, ये तो कुछ नहीं है आत्मा के सुख के आगे। अधिक नहीं मानता मतलब उसका चिंतन नहीं करता।
This is why is amazing ना। अब आप देख लीजिए ना, फिर वही बात, हम जब जाप, ऑल्दो भगवान के नाम का सुख आत्मा के सुख से भी बहुत ज़्यादा है, बहुत अनंत है वो, लेकिन मैं एक उपमा बता रहा हूँ, आप बैठा करके समझा रहा हूँ कि देखिए अभी नाम जप करते हैं क्योंकि नाम का वैसा सुख नहीं मिल रहा है, अभी हृदय शुद्ध है, इस कारण से मन कहीं और जा रहा है। लेकिन यही नाम करते करते जब पूरा चित्त पवित्र हो जाएगा तो मन कहीं नहीं जाएगा। आप यह जाएगा छोड़ दीजिए, आप ले जाना भी चाहोगे तब भी नहीं जाएगा। जैसे कि गोपियां भगवान के प्रेम से प्रेमी भक्त हैं तो वो कभी-कभी अष्टांग योग करती हैं कुछ-कुछ गोपियां, ताकि भगवान को भूल सकें। भगवान को भूलने के लिए वे योग का अभ्यास करती हैं, लेकिन भगवान को भूल नहीं सकती हैं क्योंकि प्रेम है, और प्रेम के कारण कृष्ण का स्मरण रहता है, स्मृति से आना अत्यंत सुख मिलता है। तो जहां सुख मिलेगा वहां से मन हटेगा ही नहीं, ये भी स्थिति है। तो इसीलिए कह रहे हैं कि इतना सुख उसको मिला कि वह भौतिक सुखों का चिंतन भी नहीं करता है। तो ये समझ में आ गया ना, अपने तत्व से वह स्थिर, वह कैसे अचंचल रहा, उसका चिंतन ही नहीं करता, मन में चिंतन ही नहीं है तो उधर अब इंद्रियां को जाने का तो संभावना ही नहीं है। अब ये विचार कीजिए कि मन कितना चंचल है, हर क्षण मन कहाँ कहाँ चिंतन करता है, है कि नहीं? हम भगवान में लगाने का एक क्षण प्रयास करते हैं, फिर दूसरे क्षण, क्षण कहीं और चला जाता है। एक महामंत्र भी सुनना हमारे लिए कठिन है। Hare Krishna Hare Krishna बोलते होते में कृष्णा कृष्णा में मन कहीं और चला जाता है, फिर हरे हरे में लेके आते हैं, फिर हरे राम में कहीं और चला जाता है। एक क्षण के लगाना बड़ा मुश्किल होता है। और यहाँ क्या कह रहे हैं कि किसी भी क्षण वह भौतिक भोग में जाता ही नहीं है। तो यह निश्चलता का वर्णन नहीं हुआ, तो क्यों नहीं जाता है? इससे बड़ा लाभ ही नहीं है कोई उसको। भगवान की सेवा करके उसको जो सुख मिल रहा है, आत्मा के द्वारा जो सुख मिल रहा है, आत्मा का अनुभूति करके उसके कारण उसके चित्त को और उससे अधिक कोई लाभ लगता ही नहीं, इसलिए वह निश्चल रहता है, क्योंकि वही ऐसा सुख है जिससे बढ़कर दूसरा कोई सुख नहीं है। उस सुख में स्थित हुआ योगी शीतोष्ण आदि के महान दुख के द्वारा भी स्वरूप स्थिति से विचलित यानी अभिभूत नहीं किया जा सकता। दुख का अनुभव करेगा लेकिन वो दबेगा नहीं, हाय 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 बड़ी गर्मी है बड़ी गर्मी है, ऐसा वर्णन नहीं करेगा। रघुनाथ दास गोस्वामी के बारे में हम सुनते हैं कि वह तो कुटिया भी नहीं बनाए थे, धूप में ही भजन कर रहे थे। फिर राधा रानी आकर के उनके ऊपर अपनी साड़ी के पल्ला था उससे वो छाया कर रही थी। तो फिर अन्य शायद सनातन गोस्वामी थे, मैं नहीं जान रहा कौन, उन्होंने देखा, उन्होंने कहा ऐसा नहीं करना चाहिए, राधा रानी से हमको सेवा नहीं लेना चाहिए, आप कुटिया बनाकर भजन कीजिए।
तो गर्मी, सर्दी, लाभ, हानि वह उसको प्रभावित ही नहीं करते हैं। देखिए, इन सब का संबंध देह से है, क्योंकि हमारी भावना देह में है इसलिए हम प्रभावित होते हैं, खुश हो जाते हैं। बीस हजार आ गए, वाह, अच्छा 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 ठीक, दस हजार चले गए, ओह <laughs> वो खत्म। ये तो स्थिति है। तो अभी तो हम लोग देह की भावना में रूढ़ हैं, कोई बात नहीं। यह जरूर सुनना चाहिए कि योग की ऐसी अवस्था आती है और हमारे लिए क्या है, यह हैते सर्व सिद्धि है वह तुम्हार, ये महाप्रभु का वचन है। यही भगवान कृष्ण बोल रहे हैं कि तुमको अब अष्टांग योग की आवश्यकता नहीं है, Hare Krishna मंत्र करते करते स्वतः व्यक्ति स्थिति को प्राप्त कर लेगा। यद्यपि आप लोगों के चित्त में अभी लग रहा होगा भाई ये तो बड़ा कठिन कार्य है, और आपके लिए कठिन है, मेरे लिए कठिन है, भगवान के लिए कठिन नहीं है, नाम के लिए कठिन नहीं है। निरपराध नाम लैया पावे प्रेम दमन। हम लोग को बस यह प्रयास करना है कि जितना संभव हो सके नाम के प्रति अपराध ना हो, नाम उच्चारण अधिक से अधिक होता रहे और अपराध ना हो, तो नाम भगवान प्रसन्न हो गए तो सब कुछ मिल जाएगा। जो भी आप यहाँ पे देख रहे हो सब प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, इस कथन से यह भी समझ लेना चाहिए कि अनिष्ट की निवृत्ति रूप फल के द्वारा भी योग के लक्षण का प्रतिपादन किया गया है। क्या मतलब है? अनिष्ट, अनिष्ट जिसको आप नहीं चाहते, इष्ट मतलब चाहते हैं और अनिष्ट मतलब नहीं चाहते हैं। तो अनिष्ट की निवृत्ति कैसे हो गई? कितना भी बड़ा दुख हो उससे प्रभावित नहीं होता। देखिए, सुख, दुख, सुख, लाभ, हानि, ये जो कुछ भी हो रहा है, इससे व्यक्ति अभिभूत हो जाए तो ये उसका सबसे बड़ा अनिष्ट है। उससे वो दब गया तो भजन रुक गया, अब रोने लग गया, शोक करने लगा तो उसका भजन तो रुक गया ना उस समय। तो कह रहे हैं ऐसी स्थिति में भजन रुकता उकता कुछ नहीं है। भक्ति में निष्ठा के स्तर पे ही व्यक्ति विघ्नों के द्वारा अभिभूत नहीं होता। निष्ठा के स्तर पर व्यक्ति ये नहीं कि बीमार हो गया या कुछ रोग हो गया, कुछ हो गया तो उसकी भक्ति रुक जाएगी। विक्षेप अभावात, उसका विक्षेप होता ही नहीं है निष्ठा के स्तर पे ही। और आगे भाव आदि पे तो आप कुछ क्या कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। किसी भी परिस्थिति में उसके भजन नहीं रुकता है। तेईसवां, जो इस प्रकार की अवस्था विशेष है उसी को तम इत्यादि श्रा रही आधे श्लोक के द्वारा कहते हैं। यहाँ दुख शब्द से विषय जनित सुख को भी ग्रहण, सुख का भी ग्रहण होता है, क्योंकि उसमें दुख मिश्रित रहता है। दुख के संयोग यानी स्पर्श मात्र से भी जिसमें वियोग है उस अवस्था विशेष को योग शब्द वाच्य जानना चाहिए। ओहो, बहुत कठिन हो गया।
तम विद्यात दुख संयोग वियोगम योग संगीतम, जिसमें दुख का वियोग है, सॉरी, जिसमें दुख के संयोग का भी वियोग है, अर्थात जहां पे दुख होता है, वियोग मतलब दूर करना, और दुख का संयोग जहां होता ही नहीं है, ये अर्थ है। तो दुख का संयोग का मतलब क्या हुआ? भौतिक सुख भी दुख है, क्योंकि उसमें दुख मिश्रित रहता है, तो यानी कि वहां पे इंद्रियजनित सुख भी नहीं है और कोई दुख मिल रहा हो तो वह भी नहीं है। ये बात आप समझ पा रहे हैं, बहुत अच्छी बात बोल रहे हैं, बहुत विचार किया कि देख रहे हैं गीता कितनी डीप है। तम विद्यात, उसको जानो, दुख संयोग वियोग, दुख के संस्पर्श का वियोग, हमसे कुछ कोई व्यक्ति या वस्तु का वियोग है मतलब वो दूर है, तो दुख का संयोग जिसमें दूर है, विशेष रूप से दूर है, दुख का संयोग भी नहीं होता, दुख का संस्पर्श भी जहां नहीं होता, उसको तुम योग कहो। Is that okay? अब क्या कह रहे हैं? भाव यह है कि परमात्मा से क्षेत्रज्ञ को जोड़ना ही योग है, अथवा दुख के संयोग से वियोग को ही शूरवीर को कायर नहीं कहने की भांति विरुद्ध लक्षण से योग कहा जाता है। ये क्या बोल गए, ये बड़ा मजेदार बात बोल रहे हैं। योग किसको कहते हैं? तो योग का अर्थ है जिसमें जीव को परमात्मा से जोड़ा जाए। तो ऐसे ना, और अच्छा परमात्मा से जोड़ेगा तो जीव को सुख मिलेगा, अर्थात सुख स्वरूप भगवान से जीव को जोड़ा जाए, या ऐसे कह लीजिए कि सुख से जीव को जोड़ा जाए तो उसको योग कहेंगे। भगवान सुख स्वरूप है तो भगवान से जोड़ा जाए उसको योग कहा जाएगा। जीवात्मा को भगवान से जोड़ने को योग कहते हैं, तो स्पष्ट समझते हैं, इसको ऐसे व्याख्या नहीं करें। कह रहे हैं कि दुख का जहां, दुख के संयोग का जहां वियोग है उसको योग कहते हैं। भाई एक कह दें कि भाई ये शूरवीर है, दूसरा कहे ये कायर नहीं है, तो ये भी तो शूरवीरता का ही लक्षण हुआ ना। अरे कायर नहीं है, ये शूरवीर है, तो क्या अलग अलग बात बोल रहे हैं? इन विरो, विरोधात्मक डेफिनेशन है, उल्टा ने, उल्टे नेगेशन करके नेगेशन करके डिफाइन कर रहे हैं योग कि जिसमें दुख का संयोग का वियोग है। भाई दुख का संयोग कैसे होता है? इंद्रिय तृप्ति से, यही संस्पर्श जा भोगा दुख यो न एवते। तो इंद्रियां जहां, और यानी कि इंद्रिय इंद्रियों का अपने विषयों से जो संपर्क होता है, उससे जो भोग होते हैं वो दुख की योनि है। तो दुख के संयोग का, दुख के संस्पर्श का ही वियोग, इसका मतलब क्या है? इंद्रिय तृप्ति जीरो है। तो क्या कभी जीव जीरो कार्य किए बिना रह सकता है, करके रह सकता है? नहीं रह सकता। यानी कि जिस उसकी इंद्रियां भगवान की सेवा में नित्य लगी हुई हैं। अगर इसको ऐसे समझिए, जिस अवस्था में इंद्रियों का भोगों से संयोग है ही नहीं, अर्थात इंद्रियाँ भगवान की सेवा में लगी हुई है, उसको योग कहा जाता है। तो नेगेटिव वे में डिफाइन करना भगवान। आप लोग को पता नहीं कैसा लगा, हमको तो बड़ा अच्छा लगा था। पहले तो हमें समझ में नहीं आया कि बोल क्या रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, काफी इंटरेस्टिंग लग रहा था। समझ ही रहे ना bhagwad gita कितनी डीप है, इंटरेस्टिंग ना, ठीक है। तो विरुद्ध लक्षण से योग कहा जा रहा है। लक्षण मतलब चिन्ह, तो विरुद्ध लक्षण मतलब यह कायर नहीं है, कायर शूरवीर का विरुद्ध होता है। तो कायर नहीं क्या कार, कायर के आगे आपने नहीं जोड़ दिया, जहाँ पे कायरता का सर्वथा वियोग है, तो यानी शूरवीरता। तो उसी तरह कह रहे हैं दुख संयोग का यहाँ वियोग है, अर्थात आनंद का योग है, भगवान से संपर्क हो रहा है, सुख मिल रहा है, उसको योग कहा जाता है। इस तरह समझा रहे हैं। कर्म योग में तो उसका उप, उसका उपाय होने के कारण योग शब्द औपचारिक है। क्या बोल रहे हैं? जो बोला गया था कि यम संन्यासमिति प्राहु योगम तम विद्धि पांडव, उसको तुम योग जानो तो समझो कि कर्म योग इस समाधि योग तक पहुँचने के लिए एक उपचार मात्र है। जिसका चित्त अभी शुद्ध नहीं है वह अष्टांग योग का अभ्यास नहीं कर, कर सकता, तो वह निष्काम कर्म योग करता है ताकि आगे जाकर समाधि की अवस्था को प्राप्त कर सके अष्टांग योग के लिए। इसलिए वहाँ उसको योग कह रहे थे। योग मतलब उपाय भी होता है, योग मतलब उपाय भी होता है। तो कहते हैं कि उसका उपाय होने के कारण उसका उपयोग औपचारिक रूप से, फॉर्मल रूप से किया गया। अभी हम रुक रहे हैं, मुझे पता है कि श्लोक हैवी हो गया, टीका हैवी हो गई। आप लोग से प्रार्थना है कभी दोबारा नहीं पढ़ना इसको, बहुत दुख मिलेगा इस टीका को पढ़ने में, है ना। थोड़ा पढ़ेंगे, थोड़ा समझेंगे तो अगली टीकाएँ देखिए, समझने का प्रयास कीजिए। बाकी जो टीकाएँ होती हैं वो सब श्रीधर स्वामी की टीका पे आधारित होती हैं, तो ये समझ ली जाएगी तो आप आगे भी आसानी से समझते हुए चलोगे। कोई प्रश्न है किसी का? हम्म, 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 नहीं है। इसका मतलब किसी को कुछ समझ में नहीं आया, ये सब कुछ समझ में आ गया है। इतना तो समझ में आ रहा है कि भगवत की, भगवान की bhagwad gita भगवान ने कितनी अद्भुत बोली है। बहुत रस है इस bhagwad gita में, क्योंकि एक शब्द का कितना सुंदर सुंदर अर्थ है। तो पढ़िएगा। अगर आप कल, मैं तो करूंगा नहीं, अगर इस श्लोक को मैं कल फिर से पढ़ाऊंगा तो आप देखेंगे बहुत अधिक समझ में आएगा। यानी कि आप अगर इसको दोबारा पढ़ेंगे तो जरूर समझ में आएगा और उसको आप रिलिश कर पाओगे ठीक प्रकार से। Okay, so will stop here. Shrimad Bhagavad Gita की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।